हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Gyan scope में। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके फ़ोन के कुछ ऐसे सेटिंग्स के बारे में जिसको तो आपको जानना ही चाहिए। तो दोस्तों, आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली चीज़ें जैसे कि camera, torch light, screenshot और गूगल Assistant, ये सारी चीज़ें तो हमेशा आपको ज़रूरत पड़ा ही करती है। और ये सारे ऑप्शन किसी किसी के फ़ोन में छिपे हुए होते हैं और उसे ढूंढने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो इन सारी चीज़ों को आप सिर्फ एक क्लिक से यूज़ कर पाएंगे। तो इस वीडियो में आपको ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जिससे आप लोग इसे सिर्फ एक क्लिक में यूज़ कर पाएंगे। तो इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना है और सर्च बार में सर्च करना है गेस्चर शॉर्टकट्स और इसको ओपन करेंगे। तो पहला सेटिंग्स है गूगल Assistant का। इसको ऑन कर देने के बाद आपके फ़ोन के पावर बटन को पाँच सेकंड तक दबाए रखना है। इससे आपके फ़ोन में गूगल Assistant ऑन हो जाएगा। और दूसरा सेटिंग्स है स्क्रीन शॉट्स का। तो ये सेटिंग्स ऑलरेडी मेरे में लगी हुई है। थ्री फिंगर डाउन करने पे भी लगा हुआ है और volume down plus power button वाला भी लगा हुआ है। ये स्क्रीनशॉट वाला फीचर तो आप लोग को पता ही होगा। उसके बाद आ जाते हैं camera सेटिंग्स पे। तो camera को ज़्यादातर लोग स्क्रीन को टच करके ही चलाते हैं, चाहे लॉक खोल के या बिना लॉक खोले, दोनों में ही यूज़ करते हैं। लेकिन इसको ऑन कर लेने से आपको पावर बटन को दो बार प्रेस करना है और आपका camera ऑन हो जाएगा बिना स्क्रीन को टच किए हुए। और लास्ट सेटिंग है आपका टॉर्च का। तो ये भी सेम कैमरे के सेटिंग्स के जैसा ही है, या तो आप इसे ऑन कर लीजिए या फिर कैमरे को, दोनों में से आपको एक ऑप्शन को ऑन करना है, क्योंकि ये भी पावर बटन को दो बार प्रेस करने पे ही काम करेगा। तो दोस्तों आज की जानकारी यहीं तक। फ़ोन के सेटिंग्स से रिलेटेड और कैसी जानकारी चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।